लगतार खबरों में हमारे साथ दावन किया है काबा फ्यूजिन, अरकांसर स्पाइन एंड पेंड, सैंटियागो कैनिन कॉलेज असलामु अलेकुम नाज़ी, ओपी टीवी ग्लोबल के साथ मैं हूँ वजी हबतुलकादर, सबसे बहले शामिल करते हैं यूज़ अप्लाइम्स वजीर आसल इमरान खान की जेरे सतरत वफाकी काबीना का इजलास हुआ जिसमें आहम अमूर जेरे गौराए वफाकी काबीना ने फलस्तिन के लिए तिब्बी इम्दाली समान भीज़वाने की मन्जूरी दे दी वजीर खारजा शाह ममूद कुराशी ने कहा कि अमरान खान तहरीक इनसाफ के बानी जेमें हैं और इन पर एत्माद ना करने वालों की पार्टी में रहनी की कोई गुंजाईश नहीं एदुल फितर मनाने के बाद परदेशी अपने अपने शेहरों को लोटने लगे जबके लोहर रेलवे सेशन पर मुसाफर बेगार मास के सफ़र करने वालों पर पुलिस की जाने पे जुर्माने आइद किये जा रहे हैं तहरीक इंसाफ के रहनुमा जहांगीर तरीम ने पंजाब हुकूमत पर इंतिकामी कारवाईया करने का इज़ाम आइद करते हुए कहा कि सुभाई हुकूमत दबाव डाल रही है वजिर खारजाज शाहममूद कुरेशी ने तर्क सदर से मुलाकात ने मसले कश्मीर और फलस्तीन पर दो टोक मौकिफ की तारीफ की जबके तर्की फलस्तीनियों के हक में पाकिस्तान के मौकिफ और काविशों का मतारिफ है लोहर में लॉकडाउन के दौरान बंद की जाने वाली औरेंज लाइन टेन को दुबारा चला दिया गया वफाकी वजीर इतलास वबाद चौधरी का कहना है कि अगले पांस साल भी हमारी हुकूमत होगी और कोई कानून साजी नहीं रुकेगी पाकिस्तान मुस्लिमी गनून के सदर और काईध थे प्तिलाफ शहबाद शहीफ की पार्टी के मिलहूम वेहनुमा जाहरे शाह के रिहाजगार दसका में आमद शहबाद शहीफ की नशीनी सिकार के एहले खाना से भी मुलकात हुई पिशावर बाटनिकल गार्डन को इस हद तक तबा किया गया कि इसकी खिर्कियां, दर्वाजे फंके, एर कंडिशन, लोहे के बड़े बड़े गेट, जंगले सब कुछ उखार कर फेक दिये गए साओधिय अरब में जकार, टेक्स और कस्टम अथोर्टी ने ऐलान किया कि मुम्लिकत में आने वाले अगर अपने साथ 25,000 सिग्रेट के पकेट लाएंगे तो इन्हें कस्टम फॉर्म जमा कराना होगा और पाकिस्तान अचुमन ताजरान ने जुम्मे के रोज फलस्तिनियों से इज़ारे जगजहती के लिए मुल्क फर्ग की तमाम मार्केटें बन रखने का ऐलान कर दिया फाइजर वेक्सीन को आम फ्रिज में भी लंबे अर्से तक महपूस किया जा सकता है माहीन ने नई पेशकर्श जारी कर दी अदाकारा मैजबान मतीरा ने स्राइल की वहश्यान जारियत से मुतासरा फलस्तिन से बच्चे को गोद लेने की खौाइश का इसार कर दिया अदाकारा की कमी नहीं तबार से नाकारा समान एकटा करके आरिफवाला के रहाईशी नाजवान ने लेक्टरिक पर चलने वाली गारी तयार कर ली हेडलेंस अपने मुलाइज़ा की अब चलते हैं तफसिलात के जाने शामिल करते हैं पाकिसान से कुछ आहां खबरें वजीराजम इमरान खान की जेरे सदारत वफाकी काबिना का इदलास हुआ जिसमें आहम अमोर जेरे गौराए वफाकी काबिना ने फलस्तिन के लिए तब्वी इमदादी समान भिजवाने की मनसूरी दे दी तफसिलात के मताबिग वजीराजम इमरान खान की जेरे सदारत वफाकी काबिना का इदलास खतम हो गया इदलास में 14 नुकाती एजेंडरे पर गोर किया गया और मुल्की सियासी और माशी सूरत हल का भी जायजा लिया गया इदलास में वजीराजम इमरान खान की दोरह सदारत वादले ख्याल भी किया गया इदलास में फलस्तिन की मौजूदा सूरत रहाल भी जेरे गोर आई काबिना ने फलस्तिन के लिए टिब्बी इम्दादी समान भिजवाने की मनजूरी दे दी वफाकी काबिना ने एक्तिसादी राप्ता कमीटी इजलास के पैसों की भी तौसीग कर दी एसीसी ने आई पी पीस को 40 पीसत वाजबात अदा करने की मनजूरी दी थी करतार पूर रहधारी मनसूबे को पैप्रा रूल्स से इस्सना देने की उसूली मनजूरी दे दी गई वफाकी काबिना ने तकनीकी मामला देखने के लिए मामला पैप्रा को भिजवा दिया वजीर खारजाज, शाह मेहामोध कुरेची ने कहा कि इमराज चान, तहरी के इनसाफ के बादी चैमेन है और इंपर एतिमाद ना करने वारों की पार्टी में रहने कि कोई गुणाईश नहीं शाह मेहामूध कुरेची ने कहा इसलिए यकीन है कि वो ऐसा नहीं करेंगे उन्होंने कहा कि वजीर आजम ने अराकीन को दावत दी इनकी गुफटगु सुनी और यकीन दिलाया कि नाइंसाफी नहीं होगी इनकी खौईश थी कि तहकीकात के लिए इनकी पसंदीदा शक्सित को नाबज़त किया जाए वजीर आजम ने इनके कहने पर अली जपर को जमेदारियां सोपी अब अली जपर ने भी अपनी रिपोर्ट वजीर आजम को पेश करनी है वजीर खारजा ने जहांगीर तरीम का नाम लिये बेगर कहा कि अमरान खान आपके लीडर है अमरान खान को लीडर मानते हैं तो लीडर के फैसों पर अमादगी जाहिर करना होती है एदुल फित्र मिनाने के बाद परड़ेसी अपने अपने शेहरों को लौटने लगे जबके लाहूर रेलवे स्टेशन पर मसाफिर बेगर मास्के सफ़र करने वारों पर पुलिस की जानफ से जर्मान आई किये जा रहे हैं मज़ीद अफसला जानते हैं बेरोचीफ सल्मान लुक्मान की स्रिपोर्ट में अज़ी बिलकुल ओपी टीवी ग्लोबल के साथ मैं हूँ सल्मान लुक्मान मैस्टर मजूद हूँ लगडाउन की वज़ा से जो ट्रेनों के मसाफिर थे उसका रच तो कम था लेकि जैसे ही आज से जो है प्रॉपरली लोगडाउन खुल गया है और आठ बजे तमाम दफातर कारोबारी मराकाश जितने भी हैं उनको बंद करने के कामाश जारी किये गे थे लेकिन यह है कि जो मसाफिर मास्क के बगएर रेलवे पर सफर कर रहे हैं S.S.P. रेलवे लहूर मलक महमद अतीक की हदायत पर S.H.O. लहूर जो है जनाव राइफ एसल की जानिब से एक्शन लिया गया है उनकी हदायत के मताबिक जो मसाफिर मास्का इस्तमाल नहीं करेगा उसको 500 रुपय जरुमाना किया जाएगा जबकि यह भी S.H.O. की जानिब से आठ के करीम जो मसाफिर जो मसाफिर जरुमाने किये गए हैं अलबता यह कि मसाफिरों का कहना है जरुमाने ज्यादा होने की वज़ए से कुछ प्रॉबलम दा जाती है लेकिन यह कि इसको मजीद कम किया जाए जरुमाने को जरुमाने किया जा रहा है जैसे ही उनको पता चला कि S.H.P. की जानिब से तमाम तर जो मसाफिर है उनके मासक और S.O.P. इसको यकिनी बनाय जा रहा है जो मासक नहीं पएनेगा उसको जरुमाने किया जाएंगी उसके साथ ही जो है लोगों की जानिब मासक के इस्तेमान जिधी किया जारा बतार यह कि आप देख सकते होंगे रभनवान केमरामान दिकारों का بقاعدہ سے یہاں پر صفائی ستھرائی جو ہے ریلوے جو یہاں پہ ہے اس کی جانب سے کی جا رہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھ سکتے ہوں کہ یہاں پر جو پلیٹ فارم ہے اس کو بھی بقاعدہ سے جو ہے ڈی ایس ریلوے لاہورڈ ڈیویزن ناصر خلیلی کی حضائیت کے مطابق ساف کر دیا گیا ہے صفائی کے بھی انتظامات بہتر کیے جارہے ہیں اور جیسے ہی آج سے جو ہے پروپرلی लॉक्डॉन आज जो है वो खुला है और आड़ बजे तक तक तमाम माराकश जो बंद करने कामाज भी जारी किये गए है मसाफिर जो दूसरे शहरों में गए थे इद मनाने के लिए वो भी जो है अब लाहोर वापिस आ रहे हैं कि सुभाई हुकूमत दबाव डाल रही है इसलिए एस्सामली में आवाज उठाने के लिए गुरूप बनाया लोहर की बैंकिंग कोर्ट में पेशी के बाद मीडिया से गुफ्तकू करते हुए जांगी तरी ने कहा कि अदालतों में मुसलसल पेश हो रहे हैं और हमसे जो चीज मांगी जाती हैं को देते हैं हर चीज की दस्दाविजात हैं जिन जिन चीजों पर सवालात उठाएं हैं इनकी मुकंबल मिनी ट्राइल FIA को दे दी है हमारे खिलाफ तीनों FIR में चीनी का कोई जिकर नहीं इस FIR का चीनी माफिया शुगर स्कैनल से कोई तालुक नहीं उन्होंने कहा कि कल रात मीडिया में एक तूफान खड़क किया गया है हम PTII से हट रहे हैं लेकिन वाज़े कर रहा हूँ कि PTII का हिस्सा थे और रहेंगे हमारा गुरुप तीन माह से बना हुआ है ये कल नहीं बना जांगीर जरीन का कहना है कि मेरे खिलाफ FIR पर मेरे दोस्साथ खड़े हैं और जब ये लोग वजीर आज़म को मिले तो वजीर आज़म ने अली जपर से कहा कि आप FIA और हमारे लोगों से भी मिले इनसाफ करें और हकीकत सामने लाएं अली जपर से हमारे वुकला की तफ्सीली मीटिंग हुई उमीद है इनकी रिपोर्ट जल मज़र आम पर आएगी या वजीर आज़म को चली जाएगी उन्होंने मजीद कहा कि इमरान खान इनसाफ पसंद है मगर पंजाब हुकूमत ने हमारे लोगों के किलाब इनतिकामी करवाईयां की अफसरान के तबादे शुरू हो गए इस जबाओ के नतीजे में मेरे आशाये में लोगों ने फैसला किया और अपनी आवाद पंजाब इसम्मी में उठाएंगे क्योंकि उनकी तमाम जमेदारी पंजाब हुकूमत पर है और इनका रवया खलत है वजीर खारजा शाह में मुद कुरेशी ने तुर्क सदर से मुलाकात में मसला कश्मीर और फलसीन पर दो टोक मौकिफ की तारिफ की जबके तुर्क सदर ने कहा कि तुर्की फलसीनों के हक में पाकिस्तान के मौकिफ और कावी शुका मुतारिफ है तफसला के मताबिक एंकरावे वजीर खारजा शाह में मुद कुरेशी की तुर्क सदर रजबतिप अर्दुगान से सदारती महल में मुलाकात हुई मुलाकात में तुर्क मुद कावी शुका वीश रिक थे मुलाकात में दो ताजबा तालुकात सलस्टीन की सुरतिछाल अफगान आमन अमल पर गुफटगू हुई मुद का नेक तमनाओ का पैगाम तुर्क सदर को पहुँचाया और कहां दोनों मुमाले की सोच में ममासर तालुकात के सचाहां का बाइस है वजीर खार्जा की तुर्की आमत पर इधारे मुसार करते हुए तुर्की पलस्टीनियों के थालिज है पाक तुर्क आला सता स्ट्रेटिजिंग तावन कौंसिल के इजलाग की मेदबानी करेंगे। तुर्क सदर रजगत तयएप अर्दुगान ने वजीर खारजा को वजीराद रिम्रान खान के लिए पेगाम भी दिया। लाहॉर में लागडाउं के दरान बंद की जाने वाली औरिंज ट्रेन को दुबारा चला दिया गया। औरिंज लाइन के इन मसाफरों के लिए सकती सवारी समझी जाती है। मज़ी तक्सिला जानते हैं विरोचिफ सल्मान लुक्मान के इस रिपोर्ट में अजी बिलिकल ओपी टीवी ग्लोबल के साथ मैं हूँ सल्मान लुक्मान विरोचिफ लाहॉर में आज़ आपको बताओं के ओरिंज लाइन ट्रेन जो थी वो लॉक्डाउन के दुरान उसको बंद कर दिया गया था लेकिन यह कि दुबारा से जैसे ही आठ तरीक के बार लो जो मुसाफिर सफर किते हैं औरिंज लाइन ट्रेन पर 40 रुपे में 20 रुपे में उनके खुशी की लहर सी उनके चेहरे पे तारी होगी है उनका कहना है कि अकुमान की जानिब से लॉक्डाउन के दुरान जो है इसको बंद किया गया था औरिंज लाइन ट्रेन को लेकिन य जो है सफर करते हैं और उनके मताबिक जो है ये अच्छी सफरी सहुलियात इससे मिल जाती है और इसी तरह इंटरनेशनल लेवल पर जिस तरह के दूसरे ममालिक में भी औरिंज ट्रेन जो जो ट्रेन चलती है तो इसको भी जो है औरिंज ट्रेन को जो है पंजाब हकुमत ग अधाफा होने की वज़ा से लेकि हम दोबारा से जो यह और इंज लैंड ट्रेन का जो इफ्ता जो पहले किया गया था अब दुबारा से लॉक्डाउन में जो है इसको शुरू होने के बाद दुबारा चला दिया गया है और मसाफिर अभी भी इसके अंदर सफर कर रहे हैं उनका कहना है कि यह दुबारा से चलाने के बाद जो है हम महंगे करायों से निजाद असल कर चुके हैं और सस्ती सफरी सहुलियात में हम सफर करते हैं और इसके अंदर बकाईदा से एसी चलते हैं गर्मियों में उसकी तिलाद फवाद चौधरी का कहना है कि अगले पांस साथ भी हमारी हुकूमत होगी और कोई कानून साजी नहीं रुकिगी। साबाद में एलेक्ट्रोनिक वोटिंग मशीन के हवाले से मीडिया को ब्रेफिंग देते हुए फवाद चौधी ने कहा कि एलेक्शन इसलाहत पर तमाम जमाते बैठे और मतफ़का फैसला करें एलेक्शन कमिशन ने मशीन के लिए 36 शराइद दी थी तमाम फूली कर दी गई ह उन्होंने कहा कि एलेक्ट्रोनिक वोटिंग मशीन बिज्डी से नहीं चलती इसकी अपनी बैटरी है और जो लोग मुबायले समाल कर सकते हैं वो इस मशीन को अराम से चलाएंगे जबके जितनी इलेक्शन कमिशन की इस वक लागत आ रही है इतनी ही इन मशीनों पर भी अगले पांस साल भी हमारे हकूमत होगी कोई कानून साथ भी ना सैनिट में रुकेगी और ना ही कौमिय समनी में रुकेगी पाकिस्तान मुस्लिम लिग नून के सदर और कायब हजब एक तलाव शेबाज शरीफ की पार्टी के मरहूम रहनुमा जाहरे शाह की रहाज़गा तसका में आमद शेबाज शरीफ की नशीन इफ्तिकार के एहल खाना से भी मुलाकात हुई मजीद अफसला जानते हैं वियूरेचिस सल्मान लुक्मान के इस रिपोर्ट में पाकिस्तान मुस्लिम लिग नून के सदर और कायब हजब एक तलाव शेबाज शरीफ की पार्टी के मरहूम रहनुमा जाहरे शाह की रहाज़गा दसका आमद शेबाज़ों की सियद अफटخार हुसेशा और मरूफ जाहरे शाह की साहवज़ादी नुशीन अफटछेर और अहल खाना से मुलाकात शेबाज शिरीब ने जाहरे शाह की वफात पर ताजियत की और फातिया खवान ही की इस मोका पर इनका कहना था कि अफ्तखार हुसाइन शाह नौाज श्रीफ के बाहितमाद करीबी और नजरियाती वबस्तगी रखने वाले मुखलस साथी और शानदार शक्स थे जाहर शाह की ओवाम से और अवाम की इनसे महबत का मज़र आज उनकी बहादर बेटी की डसका इन्दखाब मे तारिखी फता है इनका कहना थै कि नौशीन इफ्तखार बहादर वालत की एक बहादर और नाडर बेटी है हम सब को इन पर इनके साथी और हलके की अवाम पर फखर है जाहरे शाह हम में से नहीं लेकिन इनके काबले फखर बेटी अपने वालत के अजम और हिम्मत से खलके खुदा की खिद्मत का मिशन आगे बढ़ा रही है शबाज शरीफ ने नौशीन इफ्तखार को डसका के जिमने इंदखाब में भरपूर मकाबला करने पर शाबाश दी नौशीन इफ्तखार का शुकरिया भी अदा किया सल्मान लुक्मान ओपी टीवी ग्लोबल लाहूर पिशावर बॉर्टिंगल गार्डन को इस हद तर तबाह किया गया है कि इसकी खिर्कियां, तरवाजे, पंके, एर कंडिशन, लोहे के बड़े बड़े गेड, जंगले सब कुछ उकार दिये गए है मज़ी तफसिला जानते हैं गुलामात फारुटिकी खुछूसी रिपोर्ट में किलास्रूम दफातर लिबाटरीज के क्रिटीरिया यानि तमाम तर इंस्टास्रेक्चर तबाह किया गया है इससे एरकंडीशन, पंके, मशिंडरी, सामान, हत्ता की किल्की, दरवाजे, रोशंदान भी उकार कर नमालूम अफराद ले गए सतम बलाय सतम ये कि इसके किलास्रूम की इतनी भी हुर्मत ही की गई कि फर्ष में लगे हुई संगी मनमर और दिवारों से टाइल्स भी उकार कर तबाह किया गया उसके में गेट में दिवार के साथ साथ बड़े बड़े जंगले थे लोहों के इन बड़े बड़े गेटों और दर्वाजों जंगलों को भी नमालूम हातों ने फुलादी आरा से काट कर ले गए और किसी को कानो कान खबर नहीं हो सकी हरंगी के बात ये है कि यहां ये सब तबाही हो रहाता वहां बिलकुल उसके सामें अजाहिल का पूलीस चोकी भी है पिशावर उनिवस्टी बाटनी डिपार्टमेंट का ये बोटानिकल गार्डन है जो तबाही का मंदर पेश करता है 2005 में पिशावर उनिवस्टी ने इसको इसलिए खायम किया था कि यहां पे MSC, बाटनी, इंफेल, बीजडी किस, सेंक्रो तुल्बा तालिबात इससे इस्तिफादा हासल करें और तारीम हासल कर सकें और पिछले हुकूमत में इसको बंद किया गया अब यह आपके सामने है कि बिलकुल इससे किल्की, दर्वादे, पंके, हिर कंडिशन वगएर सब कुछ उकार की ले गए और यह बिलकुल ऐसा लगता है कि इस पर किसी ने बंबारी की है इसके ने सरब कोई 89 लोग दे रोजगार हो गए बलकि सेंक्लो तुल्बा भी तालीम के जिवर से महरूम हो गए सेंक्लो तुल्बा तालीबात के साथ साथ मकामी लोग भी हुकुमत से मतालबा करते है कि इस बोटानिकल गार्डन को दुबारा बहाल किया जाए ताकि एक तरफ लोगों को रुजगार मिल सकें और दूसरी जानलब यहां पे लोगों को इनकी बच्चों को तालीम का मुका मुयस्तर हो और यहां पे शाम के वाकत लोग अपनी फैमिली के साथा की पिक्निक बनाया करते थे उसे दस रुपे बीस रुपे टिकेट लेते थे उसे भी आमदनी होती थी वो में सलसला बंद हो गया तो मुकामिलों की मुचार्बा करते हैं कि उसको दुबारा बहाल किया जाए और उसकी रौनक है पिर बहाल किया जाए अहुँजाद गुलमात वारुकी, ओप्य टीवी गलोबल नेट वार्क, बोटानिकल गार्डन, अजाखेल नोशेहरा नज़ेदाते हैं आज में जिलनामे पर साथा कार, टेक्स और कस्टम अथॉर्टी ने ऐलान किया है कि मुम्लिकत में आने वाले अगर अपने साथ 25,000 सिग्रेट के पैकेट लाएंगे तो इन्हें कस्टम फॉर्म जमा कराना होगा गैर मुल्की खबर इसायदारे के रिपोर्ट के मताबिक आथॉर्टी का कहना है कि साथिय अरब आने वाले 25 से ज्यादा सिग्रेट के पैकेट लाएं तो कस्टम फॉर्म जमा कराएं जातका ने कहा कि मुम्लिकत में आने वाले अगर अपने हमरा 3,000 रियाल से ज्यादा मालियत के ताहए ने जिस समान या इतनी रिकम के मसावी गेर मुनकी करसी में समान लाए तो इस हमाले से इने भी कस्टम फीस अदा करनी होगी और कस्टम फॉर्म पूर करके जमा कराना होगा कवाई जबाबत के खिलाफ परदी पर एक्शन लिया जाएगा सौधिय अरप में जगार टेक्स और कस्टम ने मतनबा किया कि अगर कोई मसावी मुकररा हस्ते जाय समान लाए और कस्टम फॉर्म भी जमाना कराए तो ऐसी सूरत में भारी जुर्माना होगा और समान भी जब किया जा सकता है ख्याल रहे कि इससे कबल भी मुतालगा इदारा ने मुसावरों को हिदाय की थी कि वो खलीजी मुमाले के मुच्टरका कवरीन के मताफिक अपनी कीन्ती अश्यों के बारे में महक्मत तस्रम को मुतालगा करें नजदावते हैं तिचारते दुनिया की एक चलक पर और पाकिस्तान अंज़मन ताज़रान ने जुम्बे के रोज फलस्तिनियों से इधारे जगजहती के लिए मुल्क भर की मार्केटे बंद करने का ऐलान कर दिया और पाकिस्तान अंजमन ताजरान के मर्कजी सदर खालिट फर्वेश मलिक और अंजमन ताजरान लहूर के सदर मुझाहिद मकसूद बड ने लहूर में Press Conference की खालिट फर्वेश मलिक ने कहा कि फलस्टीन के लिए सब कुछ कुर्बान करने को तयार है खुक्मरानों को जगाने की जरुवत है जंग करना पड़ी तो तमाम मुसल्मान इखटे होकर चलेंगे उन्होंने दुकानदारों से अपील की है कि यहूदी कंप्नियों की मस्नुआत का बाइकॉर्ट करें और मौजूदा अशियार तल्फ कर दें खुक्मरानों को जगाने की जरुवत है जंग करनी पड़ी तो तमाम मुसल्मान इखटे होकर जंग के लिए तयार है शामिल करते हैं सेहसे मताने कुछ हम खबरें फाइजर वैक्सीन को आम फ्रिज में भी लंबे अर्सी तक महफूस किया जा सकता है यॉर्पिन मेडिसन एजनसी ने तद्रीक कर दी गेर मुर्की मीडिया की रिपोर्ट के मताबिक अमरीकी कंपनी फाइजर के तयार करदा करोना वैक्सीन को मनफी 70 से जाएज दर्जहराल पर महफूस करना होता है जिसके बाइस गरम मौसम के हामिल मुमालिक के लिए फाइजर वैक्सीन को स्टोर करना इंतहाई मुश्किल था European Medicine Agency ने हालिया बयान में गरम मौसम के हामिल मुमालिक को Pfizer Vaccine आम फ्रिज में भी एक माह तक महफूस रखने की खुशकब्री सुना दी इससे कबर European Medicine Agency ने कहा था कि करोना वारिस की जुनूबी अफ्रीका और बरतानी किसम पर Pfizer Vaccine 75% तक असर इंदास हो सकती है ख्याल रहे कि UNICEF ने पाकिस्तान को Pfizer Corona Vaccine की स्टोरिज के लिए मुफ कंटिनर्स पर हाम किये थे क्योंकि पाकिस्तान कोल्ड चीन सिस्टम 120 रेट पर स्टोरिज का हामिल है शामिल करते हैं शोबिस और इंटेटेनिन की दुनिया का हैवाल अधाकारा मैजबान मतीरा ने इसराइल की वहशियाना जारियत से मुतासरा फलस्तीन से बच्चा को उद लेने की ख्वाहिश का इजहार किया है इंस्टेग्राम पर अधाकारा की जानब से स्टोरिज शेयर करते हुए अपनी दिले ख्वाहिश का इजहार किया मतीरा ने लिखा कि मेरी खौाइश है कि हम फलस्तीन से किसी बच्चे को अडॉप कर सके और मैं इस बच्चे को महबब दे सकूँ जिसने अपना घर खोया हो मतीरा ने अपनी स्टोरी में मद्दाहों से तज्वीज सल्ब करते हुए लिखा कि अगर वहां फलस्तीन बच्चा गोड लेने का कोई तरीका है तो मुझे आगा करें ख्याल है कि सिकवल भी शोबस इंड्रस्टी से मुसलिफ मुक्तलिफ शक्सियात फलस्तीन से इज़ार एक जहती के लिए मुक्तलिफ एक्दामात उठा चुकी है जबके हाल ही में अदाकारा राविया बट ने फैसल एदी के हमरा फलस्तीनी भाईयों और बहनों की मदद के लिए फलस्तीन जाने की खौईश का इज़ार किया है साइंस और टेक्निलोजी की दुनिया में क्या नया हो रहा है आईए दिखते हैं बड़े शेहरों में ट्राफिक से बचने के लिए कहीं फिजाय जराय नकलो हमल का ख्याल पेश किया जा चुका है अब हाल ही में एक कंपनी ने मसाफर बरदार ड्रॉन तयारों का ख्याल भी पेश कर दिया है एक जर्मन कंपनी वॉल्फ कॉप्टर की जानिब से कई साथ से खुदकार परवास की सलाय या तकने वाले मसाफर बरदार ड्रोंस की अजमाश की जा रही थी अब इस कंपनी ने एक और कॉंसेट ड्रॉन वॉल्फ कनेक्स से मतारिफ करवाया है जो चार मसाफरों को 64 मील तक सफर करवाने में मदद पराम करेगा कंपनी के मताबए के ड्रॉन हाइबर्ड लिफ को इस्तमाल करेगा और बिज़नी की मदद से परवास करेगा इस ड्रॉन की रफ्तार 111 मील 4 घंटा होगी वॉल्फ कनेक्स में 6 बर की मोटर्स और रोटर्स मौदूद है कंपनी की मताबए के ड्रॉन किसी शहर के अंदर तवील फासला तैकर सकेगा और लोगों को मत्तूबा मंजिल तक जल्द पहुंचा सकेगा वॉल्फ कॉप्टर की CEO फ्लोरीन ने बताया कि ये कॉंस्टैप लोगों को कम कीमत मौसर और मुस्टैकम परवास के जरिये दुनिया भर में शहरों में सबारी परहाम करने के मिशन को पूरा करने में मदद परहाम करेगा इस कंप्टी ने सन 2020 के आकर में अवली कमर्शिल परवाजों के लिए रेजर्वेशन को ओपन किया था इस बुकिंग के लिए 300 योरो जैदर सीसर डिपॉलिट जमा कराना होगा और मुस्ताफरों को 15 मिनिट की परवास का मतले ने काम वाका मिल सकेगा ये परवाज इन जगाओं पर दस्याब होगी जहां कंप्टी का काम करने की इजाज़त मिलेगी इस वक्ट कंप्टी को ये इजाज़त सिंगापूर मी दी गई है और वॉल्व कॉप्टर आएंदा तीन बर्सों के अंदर किसी वक्ट वहाँ कमर्शल सर्विस का आगाज करेगी शामिल करते हैं खेरों के मैदान से कुछ हम खबरे अबुदावी में पाकिस्तान सूपर लीग के बक्या मैचस के इनिकाथ के लिए सक्षरायत आ रहे आने लगी जराय के मताविक अमराथ में क्रिकिट बोर्ट की जानिब से पीसल सिक्स के मिजबानी की तद्दीग के बावजूद एवन का इनिकाथ मुम्किन दिखाई नहीं दे रहा और अबुदावी में मैचस के इनिकाथ के लिए सक्षरायत आ रहे आ रही है पीसीबी के जराय का पताना है कि पीसीबी को आपरेशनल कोविड वैक्सीन, सफ्री पोर्ट्रो कॉस और दीगर कई मसाल दरपेश है इसलिए गड़ी शरायत में पीसीबी के लिए मैचस का इनिकाथ मुम्किन नहीं जिसके बाइस पीसल के अबुदावी में इनिकाथ केम कानाज अभी भी 50-50 है दराय का कहना है कि पीसीबी के फ्रेंचाइज मालिकान के साथ आज आहम मीटिंग है जिसमें बड़ा फैसला मतवक्त है शामिल करते हैं दुनिया भर से कुछ दिल्चस्प और मुन्कृत खबरे मुल्क में हुनर्मन अफराद की कमी नहीं कबार से नाकारा समान एकटा करके आरिफवाला के रहाइशी नौजवान ने इलेक्टिक पर चलने वाली गाड़ी तयार कर ली जो 18 मन बजन उठाने के साथ 9 घंटे मसलसल अपना सफर जारी डख सकती है मज़िद अफसला चांदे हैं इस रिपोर्ट में गलियों बजारों से गुजरती ये अलेक्टिक गाड़ी किसी सरकस की नहीं ये गाड़ी है आरवला के नवाही गाउं 10 सीबी के रहाषी नौजवान की जिसने कबाब़ से पुझे अकटे करके तियार की माहिम्ट नोजवान ने कबाड़ से मिलने वाले पार्च के साथ अलेक्टिक पर चलने वाली गारी तियार करके तो कि एक चोटी गाड़ी बन सकती है। मैंने वो कबार उठाया उठा कर उसको एक चोटी गाड़ी बनाई जो के इलेक्टरिक पर चलती है। प्यूल पर भी चल सकती है। गौर्मेट आप पाकिस्तान से मेरी अपील है कि मुझे इस कलस है जारी किया जाए। तैक्टरिक पर चलने वाले ये गाड़ी नोजवान ने नहायती कम कीमत में त्यार की है। लाकामतिनों का कहना है कि नोजवान ने गाड़ी बनाकर एक मसाइल काम कर दी है। हमारे गाउं के इस गरीब नोजवान ने बड़ी कम कीमत में ये गाड़ी तियार की है पाकिस्तान से अपील है कोईन जैसे कुलसंस फराम करें ताकि ये ट्रैफर कावानीन की मुश्कलात से भी बच सकें अब तक के लिए इतना ही मजीद खापरों और अबडेट्स के लिए देखते रहे ओपी टीवी क्रोबल